पठान भी इसके फैन इसके आगे लाइन लगाते हैं। बॉलीवुड के बड़े बड़े हीरो एक दो करोड़ नहीं एक सौ सत्तर करोड़ की जो है मालकिन कहानी उस एक्ट्रेस की। रेस्टोरेंट में किया काम, लगाया झाड़ू पोछा, सिर्फ एक फिल्म ने रातों रात पलट दी किस्मत। जिसके पास कोई फिल्म नहीं होता था, रातों रात डायरेक्टर्स ने लगा दी फिल्म की लाइन। रेस्टोरेंट में काम करते करते एक्टिंग के फील्ड में आई, झटके में छा गई। अब है करोड़ों की मालकिन। खुद विराट भी है इसके फैन, रोहित भी देखते हैं इसकी फिल्म, शाहरुख खान के साथ कर चुकी है काम। वैसे तो बॉलीवुड के तीन ही खान को दुनिया जानती है, शाहरुख खान, सलमान खान और आमिर खान। लेकिन आज हम एक ऐसे खान के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिसका पूरा बॉलीवुड दीवाना है। उसके हुस्न की अदाओं पर बॉलीवुड के बड़े बड़े डायरेक्टर फिदा हैं, बड़े बड़े एक्टर उसके साथ फिल्मों में काम करना चाहते हैं। खुद जिसके साथ बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान भी फिल्में कर चुके हैं। आज कहानी उसी एक्ट्रेस की जो कामयाबी की बुलंदी पर पहुंचने से पहले बाथरूम तक साफ कर चुकी है, रेस्टोरेंट में लोगों के जूठन तक साफ करती थी। बहुत मुफलिसी में बीता जीवन और फिल्मों तक का सफर बहुत स्ट्रगल से भरा था। खूबसूरती में बॉलीवुड के बड़े बड़े एक्ट्रेस को टक्कर देने वाली हम जिस खान एक्ट्रेस के बारे में बात करने जा रहे हैं, वैसे तो वो भारत की नहीं है, लेकिन सच पूछिए तो बॉलीवुड के खूबसूरत हसीनाओं को ब्यूटी से लेकर ब्रेन तक वो सब में टक्कर देती हैं। ये एक्ट्रेस कौन है और बॉलीवुड में इसने कौन सा बड़ा काम किया है, ये जानने से पहले आपको इस एक्ट्रेस की स्ट्रगलिंग लाइफ के बारे में बता देते हैं। हर कामयाब आदमी के पीछे उसकी मेहनत और संघर्षों की कहानी होती है। इस एक्ट्रेस ने भी यह मुकाम अपने संघर्षों के दम पर ही हासिल किया। हम जिस एक्ट्रेस के बारे में बात करें उसका नाम है माहिरा खान। माहिरा वैसे तो पाकिस्तान इंडस्ट्री की एक्ट्रेस है, लेकिन उनका नाम बॉलीवुड में भी सबकी जुबां पर होता है। माहिरा एक ऐसी एक्ट्रेस है जिन्होंने छोटे पर्दे से निकलकर बड़े पर्दे तक इंडस्ट्री में कदम रखा और लोगों की धड़कन बढ़ा दी। उनकी फैन फॉलोइंग किसी भी बड़े से बड़े बॉलीवुड स्टार से कम नहीं है। पर्सनल लाइफ में उनका नाम रणबीर कपूर के साथ भी जुड़ चुका है। लेकिन जिस दिन भारत पाकिस्तान के रिश्ते खराब हुए, उसके बाद से माहिरा खान को बॉलीवुड में फिल्में मिलना बंद हो गई, क्योंकि बॉलीवुड ने मिलकर फैसला किया कि पाकिस्तान के किसी भी आर्टिस्ट को भारत में काम नहीं मिलेगा। माहिरा खान शाहरुख खान के साथ फिल्म रईस में नजर आ चुकी हैं। माहिरा ने अपने करियर की शुरुआत एक कैशियर के रूप में की थी। उनका सिनेमा जगत से दूर दूर तक कोई नाता नहीं था, लेकिन उनकी जिंदगी को कुछ और ही मंजूर था। विदेश में पढ़ाई के दौरान जॉब करते हुए माहिरा की जिंदगी में प्यार की शुरुआत हुई। इस दौरान उनके संघर्ष वाले जीवन की शुरुआत भी हुई। विदेश में रहकर पढ़ाई करना बहुत खर्चीला था, इसलिए माहिरा खान रेस्टोरेंट में काम करती, वहां पर जूठे बर्तन साफ करती और वक्त मिलता तो पब्लिक टॉयलेट साफ करके कुछ पैसे कमाती। इससे उनकी पढ़ाई लिखाई चलती रहती। माहिरा की पहली मुलाकात अली तस्कीन से साल दो हज़ार छह में अमेरिका के लॉस एंजलिस शहर में हुई। दोनों को पहली नजर में एक दूसरे से प्यार हो गया। एक साल तक डेट करने के बाद माहिरा ने अपने घर वालों को शादी करने के फैसले के बारे में बताया, लेकिन माहिरा के पिता हफीज खान इस शादी के खिलाफ थे। अली तस्कीन के प्यार में माहिरा इस कदर खो चुकी थी कि अपने फैमिली के खिलाफ जाकर उन्होंने शादी कर ली। यह रिश्ता बहुत ज्यादा दिनों तक नहीं चल पाया। शादी के दो साल बाद माहिरा और अली के घर नन्हा शहजादा आया, जिसका नाम रखा गया अल्जान। बेटे के जन्म के कुछ ही दिनों बाद माहिरा खान को पाकिस्तानी टीवी और फिल्म इंडस्ट्री से ऑफर आने लगे। वो कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ने लगी। ये बात उनके पति को पसंद नहीं आई। रिश्तों में खटास काफी बढ़ गई बहस और लड़ाई झगड़ों के बाद साल दो हज़ार पंद्रह में तलाक हो गया। धीरे धीरे माहिरा खान की जिंदगी में long time boyfriend Salim Karim ने दस्तक दी। माहिरा और सलीम करीम ने अठारह अगस्त दो हज़ार तेईस को एक दूसरे से शादी कर ली। बताया जाता है कि माहिरा खान कई साल से सलीम करीम के साथ रिलेशनशिप में थी। साल दो हज़ार अठारह के दरमियान दोनों की मुलाकात हुई थी। आज बेशक बॉलीवुड में माहिरा खान काम ना करती हों, लेकिन पाकिस्तान में वो महंगी पेड एक्ट्रेस में गिनी जाती हैं। माहिरा खान की जिंदगी से हमें यह सीख मिलती है कि संघर्ष करने पर एक ना एक दिन मंजिल जरूर आपके पास चलकर आती है। माहिरा की जिंदगी का किस्सा क्या आपको पसंद आया? अगर पसंद आया तो इस वीडियो को खूब शेयर करिएगा।